आज के वीडियो में आप सभी को बिहार के भागलपूर जिले का सेर करवाऊंगा है तो आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि आप लोग इसकी वीडियो को कम्प्लीट देखें तो चलिए स्टार्ट करते हैं कौन क्वाण नमर्ण वान पर हम लोग जानेंगे कहल गाओ आईलेंड के बारे में भागलपूर में मौजूद कहल गाओ आईलेंड में गंगा और कोशी नदी का संगमस्थान मानना जाता है ऐसा माना जाता है कि यहाँ पर गंगा और कोशी नदी का एक मिलन पॉइंट है एक संगा मस्थन माना जाता है और भागलपूर के कहल गाउं में जो है नौका विहार का अनन्द जो है वो नौका विहार का मजा यहाँ पर बने कहल गाउं आई लेंड की खुशूरती को दूग करने चाहिए जो भागलपुर में मजूर नंबर सेकंड पर हम लोग जानेंगे डालफोन वालाइफ सेंक्चुरी के बारे में भागलपुर में बना डौलफोन वालइफ सेंक्चुरी में आप जो है वह वह है वह डोफीन की खुब शूरत जंपिंग को पानी में छ़्angle लगा आफ प्राचीन जो है वो कलाकर्तिया आप देख सकते हैं इस संग्रालय में प्राचीन आजची कि देख सकते हैं इस जबहत पेले समय के जेवर और जेवराद जूरेड़ी देख सकते हैं इस सेंग्रहले में आप जीव जंतु के मुर्तियों को आप देख सकते हैं जाज़ो जाज़ो नंबर फॉर्ट पर हम लोग जानेंगे गुराण शा पीर बाबा इस सभी धर्मों के लोग यहां पर सर्धा के साथ इस दर्गह पर आते हैं और यहां पर वह मननत मांगते हैं और मुरादों को पूरा करते हैं और लिए आह पर चादर रहते हैं भागलपूर में बना ये गुरांश पीर दरगा एक, सर्ध हर का पर चेंद्र मारे जता है, नॉबर फिफ नॉम्बर परॉल्जपत पकार्ड की बारे में दोल जता मों बना भागलपूर का एक प्युत पर शिद्ध पार्क मत मैं जाता है और यहां पर बहुत सो लोग घूमने के लिए आते हैं यहां है शिक्स पॉइंट पर हम लोग जानेंगे आर्बी पलाजा के बारे में भागलपूर्ब में बना आर्बी पलाजा जो है यह एक बेहादी खोपसुरत जगह है और स्विमिंग करने वालों के लिए यह स् स्विमिंग करने वाले बहुत से लोग यहां पर आते हैं और स्विमिंग का अनद लेते हैं अगर अब भी श्विमिंग का अनद लेना चाहते हैं तो आप भागलपूर्ब के आर्बी पलाजा में आपका स्वागत है